तो दोस्तो आज एक और सांधार कमाल और इंट्रेस्टिंग अनबोक्सिंग जो है मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ और आज के दिन हम अनबोक्स करने वाले हैं रियल्मी6 प्रो स्मार्टफोन को ये स्मार्टफोन जो है रेड्मी नोट 9 प्रो मैक्स की टकर का है जिसक के box contents जो है में इस smartphone के साथ देखने को मिल जाते हैं और आखिर में क्या-क्या features specification हमें इसके साथ देखने को मिल जाते हैं और दोस्तों किस तरह यह जो है Redmi Note 9 Pro Max से एक कदम आगे निकल जाता है तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यह है हमारे पास में Realme 6 Pro का box जो कि हमें टिपिकली स्टाइलिंग में देखने को मिल जाता है जैसी कि Realme के सभी स्मार्टफोंस जो है आज कल पैकेजिंग में आ रहे हैं और जो box का back है उसमें भी कुछ जो है इसके में हाइलाइट लिखे गए हैं जैसी कि स्नैप्रेगंट सेवन टॉन्टी जी 90 हर्स का स्मूध डिस्प्ले और 64 मेकापिक्सल एयाई क्वैड कैमरा तो खेर इनके बारे में जो हैं आगे चलके बात करेंगे ही तो जैसे ही हम जो स्मार्ट फोन जो ऐपरेट कर सकते हैं और उसके साथ अब देख सकते हैं कि ऑक चॉसरी देखने के देख लेते हैं तो ऑ ==== मिल जाता जो से नेचे जो है रखली का गदश देख ने को मिछाता है और उसके नीचे अप अगर हम जांके देखेंगे तो आप dेख ठीश हैं कि उसके नीचे हम जो है एक 30 वोल्ड का एक फ्लैस चाहर्ज जो है देखने को मिल जाता है जनी की इस फोन को जो है 30 वोट फ्लैस चाहर्ज से आप चार्ज कर सेकेंगे दोस्तों इसके साथ ही एक usb type-c केबल हमें देखने को मिल जाती है और उसके नीचे अगर एक और चीज हमारे फोन की तरफ दोस्तों सभी बोक्स कंटेंट्स देखने के बाद अब जल्Дी से हम अपने फोन की तरफ आते हैं तो अभी सबसे पहले हम इसे इस रैप कर बाहर निकालते हैं तो अभी आप देख सकते हैं कि काफी अच्छा लूप जो है हमें Realme 6 Pro स्मार्टफोन का जो है देखने को मिल जाता है इसका बैक अगर आप देखेंगे तो काफी साइनी और ग्लोसी जो हमें देखने को मिल जाता है काफी अच्छा जो है इसमें texture हमें बना हुआ देखने को मिल जाता है और जो इसकी reflecting lights है वो भी हमें काफी अच्छे materialistic जो है देखने को मिल जाती है तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि अगर आप इस smartphone को अपने हाथ में पकड़ेंगे तो काफी जो है आपको एक premium look और जो आपको देखने में काफी अच्छा ये smartphone look wise लगेगा तो दोस्तों इसको boot करने के बाद जल्दी से हम इसके डिस्प्ले की और पहला look ले ले लेते हैं तो काफी अच्छा और जो इसका अच्छा इसका ब्राइट डिस्प्ले हमें देखने को मिल जाता है जो इसकी display की सबसे जो है मेन और खासियत है वो है इसकी 90 हर्स तो यह डिस्प्ले जो है 90 हर्स के स्मूथ रन रेट के साथ जो है चलती है और जो Redmi Note 9 Pro Max smartphone है उसमें जो है में 60 हर्स का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है तो उसी एक चीज़ में जो है यह एक कदम आगे Redmi Note 9 Pro Max से निकल जाता है तो आप गर आप जो है गेमिंग बगयरा करेंगे जो कि 90 हर्स स्मूथनेस को जो स्पोर्ट करती है तो वो काफी अच्छे तरीके से आप कर पाएंगे और बाकी जो नॉर्मल टास्क होंगे वो भी 90 हर्स डिस्प्ले के साथ जो है काफी अच्छी और स् जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी जो है यह यह रियल्मी युवाई वर्चन 1.0 पे जो है रन कर रहा है जो कि Android 10 पे जो है आउट ओफ दा बोक्स सपोर्ट करता है और जो हमारे पास यह अभी वेरेंट अभी अविलेबल है यह है 6GB प्लस 128GB वेरेंट इसका जो है लिंक आपको डिस्क्रिशन में मिल जाएगा आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं तो काफी अच्छी प्रफॉमेंस जो है आपको इस स्मार्ट फॉन के साथ देखने को मिलेगी और जो इसका प्रोसेसर है वो भी स्नेप ड्रेगन 720G है जो कि इस सेग्मेंट के सभी स्मार्ट फॉन को वह वह काफी अच्छा होगा तो अभी जो है हमें एक गंदगी जो है हमारे स्मार्ट फॉन के यूई में जो है देगने को मिल रही है और आप जानते ही हैं कि मैं किस गंदगी की जो है बात कर रहा हूं तो जल्दी से हम जो है अपने हाथों में सबसे पहले तो के बाद हो गया है तो यह थी अन्बोक्सिंग रियल्मी शिक्स प्रो की जो कि मैंने आपको अभी दे दिया है बाकी और अगर आप जो है वीडियो इस स्मार्ट फॉन के रेलेटेट चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और मैं जरूर जो है वो वीडियो ज सब्सक्राइब भी कर देजिएगा तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हैं